आज के वीडियो में लेकर आई हूँ मैं छोटे बैंगनी की सब्ज़ी की रेसिपी। तो देखिए यहाँ पर मैंने ली है ये बैंगनी 250 ग्राम है और साथ ही मैंने पानी रखा है और उसमें नमक डाला है। तो ये इसको आगे और पीछे से इस तरीके से काट लेंगे और जहाँ से ख़राब है वहाँ से इस तरीके से काट लेंगे और बीच से कट लगाया है मैंने इस तरीके से और नमक वाले पानी में इसको बैंगनी को काट कर डालते जाएंगे। तो मैंने इसका छिलका नहीं निकाला है, आप चाहे तो इसका छिलका है जो निकाल सकते हैं, पर मैं इसका छिलका है जो नहीं निकाल रही हूँ क्योंकि ये कच्ची हैं और मैं इनको इसी तरीके से कटंग कटिंग कर लिया है। तो नमक वाले पानी में डालने से क्या होगा कि ये काले नहीं पड़ेंगी। और तीन मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, एक बड़े साइज़ का है, दो मीडियम साइज़ के हैं। तो आलूओं का छिलका है जो निकाल दिया है और दो प्याज लिए हैं और दो ही टमाटर हैं और आठ से दस लहसुन की कली ली है मैंने, इनको भी बारीक चॉप किया है। टमाटर को बारीक काटा है और प्याज को भी और आलू हैं जो इस तरीके से मैंने लंबे लंबे काटे हैं। आप चाहे तो प्याज और टमाटर की प्यूरी भी बनाकर डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसको इसी तरीके से बनाऊंगी। तो मैंने यहाँ की सभी तैयारी कर ली है, सब्जी अच्छे से कट काट ली है मैंने। तो क्या करेंगे अब साथ ही साथ मैंने कढ़ाई रखी है गैस ऑन करके, इसमें डालेंगे सरसों का तेल। तो बड़े दो चम्मच के आसपास तेल डाला है मैंने। तो सरसों के तेल में ही इस बैंगनी को सब्जी को बनाएं तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है, क्योंकि सरसों के तेल में सब्जी का स्वाद है जो दो गुना बढ़ जाता है। आधा चम्मच जीरा डालने के बाद डाली है मैंने लहसुन की कली और डाल दिया है प्याज, दो बारीक चॉप किए थे प्याज, और दो डाली है मैंने ये हरी मिर्ची होती है ना जो सूख कर लाल हो जाती है, वही मिर्च डाली है मैंने। प्याज अच्छे से दो से तीन मिनट पकने के बाद डाल दिया है टमाटर। टमाटर डालने के बाद डालेंगे नमक, ताकि अच्छे से सॉफ्ट हो जाए टमाटर और जल्दी से पक जाए। तो स्वाद के हिसाब से नमक डाला है मैंने एक चम्मच नमक है जो यहीं पे यूज कर लिया है मैंने, बाद में नमक नहीं डालेंगे। तो दो से तीन मिनट बाद देंगे देखेंगे कि टमाटर है जो बिल्कुल एकदम अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे, जैसे प्यूरी बनाकर डालते हैं सेम उसी तरीके से। तो टमाटर अच्छे से पक गए हैं, अब इसमें कुछ मसाले और ऐड कर लेते हैं। तो इस तरीके से मैंने इसको दबा दिया है टमाटर को कंचली की मदद से। इसमें डाला है एक चम्मच मिर्च पाउडर, तो ये तीखी कम है इसलिए मैंने एक चम्मच भरकर डाला है। आधा चम्मच धनिया पाउडर और डालेंगे इसमें हल्दी पाउडर आधा चम्मच।
और इन मसालों को करेंगे बिल्कुल अच्छे से मिक्स और थोड़ा सा पानी डालकर इन मसालों को अच्छे से भून लेंगे ताकि ये सूखे मसाले हैं जले ना, इसलिए मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया है इसमें। आधा गिलास के आसपास, आधा गिलास से भी कम ही पानी डाला है और इन मसालों को अच्छे से पकने देंगे। तब तक ऊपर ऑयल ना दिखने लगे, इन मसालों को अच्छे से पकने देंगे। और यहाँ पर जो हमने बैंगनी रखी थी पानी में, इनको निकाल लेंगे पानी से। और बैंगनी मैंने निकाल ली है और आलू है जो वो भी एक बार मैंने अच्छे से धुल लिए हैं, क्योंकि आलू में एक्स्ट्रा चार्ज होता है। और आलूओं को अच्छे से धुल लेने के बाद आलू भी डाल देंगे इसके अंदर। और आलू डालने के बाद दोनों को बिल्कुल अच्छे से मिक्स करेंगे, बैंगनी और आलू को। तो आप इस तरीके से बैंगनी की सब्ज़ी बनाकर देखना, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। तो झटपट से बन जाती है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। इसमें डालूँगी मैं आधा गिलास और पानी। तो इसको थोड़ा सा ग्रेवी वाला बना रही हूँ मैं, इसलिए थोड़ा सा पानी डाला है, आधा गिलास। तो 10 मिनट के लिए इसको रखेंगे हाई फ्लेम पे। और 10 मिनट बाद है जो देखा है, देखिए पानी है काफ़ी हद तक जल गया है इसका। तो आप क्या करेंगे, आलू भी अच्छे से पक गए हैं, 10 मिनट के अंदर हैं। और 2 मिनट बाद लो फ्लेम पे पकने दिया है मैंने इसको। और आलू है जो बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं और सब्जी है जो बिल्कुल अच्छे से बनकर तैयार है। 2 मिनट बाद चेक किया है, ये देखिए सब्जी एकदम परफेक्ट तरीके से बन गई है। तो आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो एक लाइक करें और एक प्यारा सा कमेंट करें आपको वीडियो कैसा लगा। और जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल भी सब्सक्राइब करें। और इस तरीके से छोटे बैंगनी आती हैं उनकी सब्जी है जो एक बार इस तरीके से ज़रूर से बनाकर खाना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आज के वीडियो में इतना ही। Thank you.